एशिया कप 2023 के शुरुआत 30 अगस से हो रही है टूर्नमेट में टीम इंडिया अपना पहला मैच पाकिस्तान के खिलाफ 2 सितंबर को खेलेगी एशिया कप में भारती बल्लेबास विराट कोहली की नजर पूर्त दिगज बल्लेबास सचिन तंडूलकर के वर्ल्ड रिकॉर्ड पर हो एशिया कप के जरिये विराट कोहली बंडे में सबसे तेज 13,000 रन पूरे कर सकते हैं फिलाल ये रिकॉर्ड सचिन तंडूलकर के पास मौजूद है कोहली को सचिन तंडूलकर के इस वर्ल्ड रिकॉर्ड को दरशाई करने के लिए सिर्फ 102 रनों की तरकार कोहली अब तक 265 वंडे पारियों में 12,880 में रन बना चुके हैं वहीं सचिन तंडूलकर ने 321 वंडे पारियों में 13,000 रन पूरे किये थे ऐसे में कोहली के पास दिगगत सचिन के इस रिकॉर्ड को तोड़ने के लिए पूरे 55 मौके कोहली अगर 55 पारियों में भी 102 रन मना लेते हैं तो वो सचिन से आगे निकल जाएंगे गौर तलब है कि एशिया कप में टीम इंडिया अपना पहला माच पाकिस्तान के खिलाव के लेगी विराट कोली पाकिस्तान के खिलाव हमेशा अच्छी ले में दिखते हैं ऐसे में पाकिस्तान के खिलाब शत्की पारी खेल कर भी उस सचिन टेंडूल करके इस बड़े रिकॉर्ड को तोड वंडे में सबसे तेज 13,000 रन बनाने वाले खिलाडी बन सकते हैं। वंडे में विराड कोली कुल 40 बार नाबाद रहे है। अब ये देखना होगा कि यहाँ पर किस तरीके से विराड कोली शांदार तरीके से तिक सचिन के रिकॉर्ड को तोड़ पाते हैं।